Priyanka Gandhi के बीच जबरदस्त जुबानी जंग चल रही है। कल गांधी परिवार के गढ़ अमेठी में जिस तरह से मोदी ने हमला किया, उस पर Priyanka Gandhi ने पलटवार किया। प्रियंका ने मोदी पर नीच राजनीति करने का आरोप लगाया, तो वहीं मोदी ने अब प्रियंका के बयान को लेकर पलटवार किया है। तो इस तरह से इन दोनों के बीच, इन दो दिग्गजों के बीच ये जुबानी जंग चल रही है, जहां एक तरफ Priyanka Gandhi ने BJP और मोदी पर नीच राजनीति करने का आरोप लगाया, तो दूसरी तरफ मोदी ने उन्हीं पर पलटवार किया है। आपको ये बताते हैं किस जरिए से, ट्विटर के जरिए मोदी ने जवाब दिया है, पलटवार किया है Priyanka Gandhi पर। उन्होंने कहा है, सामाजिक रूप से निचले वर्ग से आया हूं, इसलिए मेरी राजनीति उन लोगों के लिए नीच राजनीति ही होगी। हो सकता है कुछ लोगों को ये नजर नहीं आता हो, पर निचली जातियों के त्याग, बलिदान और पुरुषार्थ की देश को उस ऊंचाई पर पहुंचाने में अहम भूमिका रही है। इसी नीच राजनीति की ऊंचाई पिछले साठ सालों के कुशासन और वोट बैंक की राजनीति से भारत को मुक्त कर भारत मां के कोटि कोटि जन के आंसू पोंछेंगी। इसी नीच राजनीति की ऊंचाई भारत मां को एक समृद्ध और शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में विश्व में स्थान दिलाने की ताकत रखती है। इस वक्त हमारे साथ हमारे संवाददाता मिथिलेश हैं, इसी खबर पर उनसे बात करते हैं। मिथिलेश, प्रियंका के ये कहना है कि वो साफ सुथरी राजनीति करती हैं, अमूमन वो इस तरह के शब्दों से परहेज करती हैं, लेकिन हालिया दिनों की अगर बात करें और खासतौर से बात अगर अमेठी की करें तो उन्होंने पहले विनाशक शब्द का इस्तेमाल किया और अब जो हालिया शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया है वो है नीच। क्या वो इस बात से बेखबर थी या उनको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि इस शब्द के इस्तेमाल से वो BJP से घिर जाएंगी, या फिर वो राजनीति करते करते वो भी शब्दों के जाल में फंसती जा रही हैं?
मैत्री, ये ऐसा नहीं है कि बगैर समझे बुझे प्रियंका की तरफ से कोई बयान है। आपको मालूम है अमेठी रायबरेली में लगातार वो कैंप करती रही हैं और यहाँ से कहने वाले शब्द देश भर को प्रभावित करेंगे, ये बखूबी अंदाजा था। जानबूझकर हर शब्दों का चयन सोच समझकर किया गया था। यहाँ आकर Priyanka Gandhi ने कहा कि पूरे देश की संस्कृति खतरे में है। साथ ही साथ विनाशक शब्दों का Narendra Modi पर लगातार हमला करती रही है। वो कल यहाँ तक कह दिया कि नीच राजनीति। उन्होंने शब्दों को बाकी जोड़ा है, जिन शब्दों को पिरोया है अपनी अपने बयान में उन, उन पर आप गौर करेंगी। कहा कि इस, दे, इस, इस अमेठी की जनता आ, उनके शहीद पिता के अपमान को माफ नहीं करेगी। बूथ का एक एक कार्यकर्ता उन्हें जवाब देगा और साथ ही साथ जब वोटिंग होगी तो वोट से, वोटों से जवाब मिलेगा। कुल मिलाकर कहें तो दोनों की नजर वोटरों पर है। आप देखें तो अवध और अवध के आसपास, अमेठी रायबरेली के आसपास का पूरा इलाका दलितों और पिछड़ों की आबादी कह, कह लें अगर आप तो पैंतालीस परसेंट से ज्यादा है।
ऐसे में Narendra Modi ने निचली जातियों को लुभाने के लिए अपनी जाति का हवाला दे दिया है, लेकिन इस पर नजर पहले से ही नेहरू गांधी परिवार पर थी। यही वजह है कि अब तक जो राजनीति चली उसमें कहीं जाति का मसला नहीं आता, पारिवारिक रिश्ता का मसला आता है। प्रियंका और राहुल बार बार कहते हैं कि पारिवारिक रिश्ता है और इसी पारिवारिक रिश्ते को, इसी पारिवारिक किले को भेदने के लिए Narendra Modi ने अपनी तरफ से शब्दों का बाण चलाया है। उन्होंने निचली जाति से होने का अपना अपनी तरफ से हवाला दिया है। जाहिर है उनकी नजर कहीं ना कहीं इस पूरे अगले बेल्ट में जहां चुनाव, जहां मतदान होना है उस वोटरों पर है और यही वजह है कि उन्होंने खुद को उस जाति का हवाला देते हुए बताया है कि उनके त्याग और बलिदान को भी ध्यान देना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया मिथिलेश पूरी जानकारी देने के लिए। लेकिन ये जाहिर है कि इस शब्द के इस्तेमाल से वो बहुत ही सहज रूप से BJP के निशाने पर आ गई हैं। और भी।